हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि NPCIL KAKRAPARA Gujarat साइड में जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुए थे उन उनके रिटर्न एग्ज़ाम का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है और प्लांट ऑपरेटर की एक्सपेक्टेड CUTOFF MARKS कितना रहने वाला है, उसके बारे में बात करने वाले हैं। जो भी कैंडिडेट चैनल पर पहली बार आए कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। NPCIL KAKRAPARA रिजल्ट कब जारी किया जा सकता है? NPCIL KAKRAPARA साइट के result second and third week of January में जारी किए जा सकते हैं। इसकी पूरी संभावना है कि जनवरी में आपके जितने भी रिजल्ट जारी होने हैं वो जारी कर दिए जाएंगे, चाहे वो रिटर्न एग्ज़ाम का रिजल्ट हो चाहे स्किल टेस्ट का रिजल्ट हो। जिनका स्किल टेस्ट पहले कंडक्ट हो चुका है उनका फाइनल रिजल्ट भी जारी किया जाएगा। आपके जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुए हैं उनका रिजल्ट किस प्रकार से प्रिपेयर किया जाएगा? जो कैंडिडेट स्टेज वन में क्वालिफाइंग करेंगे उनकी स्टेज सेकंड यानी एडवांस टेस्ट की O M R sheet check की जाएगी और उसी से मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और उसी के आधार पर स्किल टेस्ट के लिए कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। और प्लांट ऑपरेटर के लिए कोई भी स्किल टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा। और स्किल टेस्ट में कितने गुना कैंडिडेट को बुलाते हैं? पाँच गुना। डीवी के अंदर भी पाँच गुना कैंडिडेट को बुलाया जाता है। तो प्लांट ऑपरेटर के ओनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। Result preparing process, stage one में क्वालिफाइंग करने के लिए कितने मार्क्स आने चाहिए? क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स यूआर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के चालीस परसेंट मार्क्स यानी कि साठ मार्क्स आने चाहिए एक सौ पचास में से। ओबीसी, एससी, एसटी इनके तीस परसेंट मार्क्स यानी पैंतालीस नंबर आने चाहिए एक सौ पचास में से। तो जिनके भी मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड मार्क्स आ जाएंगे उन कैंडिडेट को स्टेज वन के अंदर क्वालिफाइंग कर दिया जाएगा। और जो कैंडिडेट स्टेज वन में क्वालिफाइंग करेंगे उनकी स्टेज सेकंड की ओ एम आर शीट चेक की जाएगी। Stage second advance test qualifying standards, इसमें क्वालिफाइंग करने के लिए यूआर और ईडब्ल्यूएस के तीस परसेंट मार्क्स यानी पैंतालीस नंबर आने चाहिए एक सौ पचास में से। ओबीसी, एससी, एसटी के लिए बीस परसेंट मार्क्स यानी कि तीस नंबर आने चाहिए एक सौ पचास में से। भी कैंडिडेट के मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आएंगे वो स्टेज सेकंड क्वालिफाइंग कर जाएंगे। और स्टेज सेकंड के आधार पर ही आपका फाइनल सिलेक्शन होगा और इसी के आधार पर ही आपको स्किल टेस्ट और डीवी के लिए बुलाया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि प्लांट ऑपरेटर की एक्सपेक्टेड CUTOFF MARKS कितने रह सकते हैं। सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ पोस्ट, तो प्लांट ऑपरेटर के अंदर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है फिफ्टी नाइन और total candidate short listed for document verification, तो कितने कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा? तो तीन सौ कैंडिडेट को लगभग। और NPCIL plant operator expected CUTOFF MARKS कितना रह सकता है?
तो यहाँ पे कैटेगरी और expected cut off marks. UR की आपके 110 से 120 नंबर, ईडब्ल्यूएस की 100 से 105, ओबीसी की 105 से 115, एससी की 100 से 110, एसटी की पचानवे से 100। और इसमें आपके कट ऑफ मार्क्स के अंदर प्लस माइनस फाइव मार्क्स हो सकते हैं और आपकी लगभग यही कट ऑफ रहने वाली है। उन कैंडिडेट के रिस्पॉन्स के आधार पर हैं जो कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे। और यदि आपको लगता है कि कट ऑफ में कुछ करेक्शन हो सकता है और आपको लगता है कि कट ऑफ कुछ और जा सकती है, तो आपकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और आपके जो कल प्लांट ऑपरेटर का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था उसके क्वेश्चन भी मैं आपको जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा। और आपका कुछ भी क्वेश्चन या डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.